आगे बढ़ेंगे पूरी दुनिया संकट के साए में ऐसे में दुनिया भर की निगाएं भारत पर लगी हुए हैं क्योंकि भारत की नीदी दुनिया में शांती स्थापित करने की रही है और देखना ये होगा कि इस बार प्रधान मंत्री नरेंदर मुदी कैसे इस वैश्वि दुनियों की सुरक्षा ये हमारी प्रात्विद्दा है इसराइल समर्थक लोग भी उमीद कर रहे हैं कि अवे एक बड़ी लडाई होने वाली है खुद विदेश मंतिया इस जैश्व कर मानते कि अगला सफ्था पूर दिन्या के लिए मेहत्वित्वर होगा ये युद्ध जो फैलने की संभावना जो है ये पूरे दुनिया के लिए एक चिंता का विश्य है ऐसे मैं भारत अपने नागरिकों की सुरक्षा को लेकर पूरी तरह फोकस दिख रहा है अब एक बात और इरान में लगबग 4,000 भारती रहते हैं वहीं इसराइल में 8500 प्रवासी भारती रहते हैं संगश की स्थिती में इन्हें निकालने के त्यारीश की जा सकती हैं भारत ने इरान और इसराइल से संयम वरत्री की अपील भी किया है एक बात और भारत दुनिया में हर देश के साथ वसुदेव कुटमकम के मन्ति के साथ आगे बढ़ रहा है यही बज़ाए कि भारत के संबन इरान और इसराइल से अच्छे हैं आपको बता दे कि दोनों ही देशों से भारत का बीते साल करीब एक लाग करोड का कारुबार हुआ था जबकि सरकारी आंखलों के मताबिक 2023 में इसराइल के साथ भारत ने करीब 99,000 करोड रुपे का कारुबार किया था इसमें करीब 70,000 करोड का निर्याद हिशामी है जलन्स की भारत के प्रधानमंति नरेंदर मोदी से कई मौकों पर शांती के लिए कदम उखारी की अपील भी कर चुके हैं तकि भारत उसके राश्पतिक पुटिंग से ही शांती वराय रखनी की सला दे चुके हैं खुद अमेरिका भी मानता है कि भारत का कदम दुनिया में बड़ा है एक रिपोर्ट के मताबिक अगर भारत जग के मैदान में उतरे देशों के समझाता नहीं तो अब तक परमाडू हमले का खत्रा दुनिया में बढ़ जाता है यही नहीं दुनिया में चाहें कि समझनी लोटेरों से बचाने के लिए कोई नदर में खाना हो या फिर किसे आपदा में दुनियावाज के नागरिकों की मदद करना हो भारत में कभी अपने हाथ नहीं कीजे यहां तक कि पाकिस्तान के नागरी को भी हाली में भूती विज़ोई के पप्ज़ेश चुलाया था देखना यह है कि इस जाइड और एरान कैसे भारत चांती का पाथ सीखते हैं तो प्रदार मंतरी मोदी की तरफ से लगता चांती की अपील की जा रही है और साथी साथ प्रदार मंतरी मोदी और भारत की तरफ से यह साफ कर दिया गया है कि भारत इसराइल के साथ है